जैसा कि आप सभी इस न्यूज़ से अवगत होंगे कि बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान और उनके साथ ही आज भी, आज ही ऋषि कपूर का भी निधन हो गया है। तो आज की इस वीडियो में हम इरफान खान जी के बारे में देखेंगे कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, क्योंकि काफ़ी कम उम्र में उन्होंने काफ़ी बड़ा मुकाम हासिल किया, बहुत सारे अवार्ड्स उन्होंने अपने नाम किए। तो कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी आने वाले एग्जाम्स में बन सकते हैं, तो इसीलिए आज इस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं, कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ, जो कि है किस प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता का चौवन वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। तो ये हैं इरफान खान, चौवन वर्ष के थे कुल और चौवन वर्ष की उम्र में ही इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्र-, किस प्रसिद्ध अभिनेता का सड़सठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। तो ये है ऋषि कपूर, आज ही इनका निधन हुआ है, 67 ईयर के थे, इनकी भी बहुत ज़्यादा उम्र, उम्र नहीं थी। तो इस तरह से इरफान खान और ऋषि कपूर, इन दोनों के निधन के साथ ही बॉलीवुड ने अपने दो काफ़ी बड़े स्टार को खो दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्म अभिनेता इरफान खान का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 7 जनवरी 1967 को, ठीक है, 1967। इरफान खान का जन्म किस राज्य में हुआ था? तो ये भी याद रखिएगा, राजस्थान के थे ये, मूल रूप से राजस्थान में इनका जन्म हुआ था। कब हुआ था? 1967 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इरफान खान की मृत्यु किस दिन हुई? तो इनकी मृत्यु हुई 29 अप्रैल 2020 को। आज 30 है, आज के दिन ऋषि कपूर जी की मृत्यु हुई है और 29 अप्रैल 2020 इरफान खान की मृत्यु हुई थी। बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान का हाल ही में निधन हो गया, वे किस बीमारी से पीड़ित थे? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर, इस बीमारी से पीड़ित थे। 2018 में इस बीमारी का पता चला था इन्हें और उसके बाद एक वर्ष तक लंदन में इलाज भी चला था और इलाज ख़त्म करने के बाद आए थे वापस इंडिया और उसके बाद एक फ़िल्म का, की पूरी शूटिंग भी की, वो फिल्म रिलीज़ भी हुई इनकी लास्ट फिल्म, और फिर वापस से ये प्रॉब्लम शुरू हुई। तो ये पूछा जा सकता है कि कौन सी बीमारी से ये पीड़ित थे, तो ये न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर से पीड़ित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 29 अप्रैल 2020 को प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट है ये, अम, इस पर आप डबल स्टार लगा लीजिएगा। पद्मश्री से किस वर्ष इन्हें पद्मश्री मिला था? तो दो, वर्ष 2011 को, ठीक है, 2011 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। उन्होंने बॉलीवुड में किस वर्ष में फिल्म सलाम बॉम्बे से करियर की शुरुआत की थी? तो इनकी जो, इनका जो एक्टिंग करियर था वो किस फिल्म से शुरू हुआ था? सलाम बॉम्बे से। और ये जो फिल्म है किस वर्ष रिलीज़ हुई थी, किस वर्ष आई थी? तो ये भी याद रखिएगा उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे से उन्होंने बॉलीवुड में अपने करियर की शुरुआत की थी फिल्म सलाम बॉम्बे से। हिंदी सिनेमा के अलावा उन्होंने कौन सी फिल्मों में भी अभिनय किया है, या फिर कह सकते हैं कौन से सिनेमा में भी अभिनय किया है? तो ब्रिटिश और हॉलीवुड, ठीक है, ए और बी दोनों इसका आंसर होगा, ब्रिटिश और हॉलीवुड। अ, हिंदी सिनेमा के अलावा ब्रिटिश और हॉलीवुड फिल्मों में भी इन्होंने काम किया था। हाल ही में इरफान खान की कौन सी फिल्म रिलीज़ हुई है?
तो आप सभी जानते ही होंगे अंग्रेज़ी मीडियम हाल ही में रिलीज़ हुई है और बीमारी के बाद जब लंदन से ठीक होकर वापस आए थे तो इसी फिल्म के लिए शूटिंग की थी और ये फिल्म रिलीज़, फिल्म रिलीज़ होने के लिए जो सभी प्रमोशनल इवेंट चल रहे थे उनमें भी शामिल नहीं हो पाए थे बीमारी की वजह से ही, ठीक है। तो ये फिल्म हाल ही में रिलीज़ हुई है अंग्रेज़ी मीडियम और इनकी आखिरी फिल्म है ये। उन्हें उनकी फिल्म पान सिंह तोमर के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया था? याद रखिएगा पान सिंह तोमर के लिए इन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया था, राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया था। और कब? 2012 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्हें हासिल हासिल फिल्म के लिए साल 2004 का फिल्म फेयर का कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ था? कौन सी फिल्म के लिए? हासिल के लिए, ठीक है। तो हासिल के लिए इन्हें सर्वश्रेष्ठ खलनायक का पुरस्कार प्राप्त हुआ था। कब? 2004 में। और पद्मश्री पुरस्कार कब मिला था? 2011 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इरफान खान हिंदी सिनेमा के इकलौते अभिनेता हैं जिन्होंने अकेडमी अवार्ड्स जीते। उन्हें यह अवार्ड्स, यहाँ पर अवार्ड्स आएगा, उन्हें यह अवार्ड्स किन फिल्मों के लिए उन्होंने ये अवार्ड जीते? तो अकेडमी अवार्ड्स इन्हें दो फिल्मों के लिए मिले थे और भी दोनों इसका आंसर होगा स्लम डॉग मिलियनेयर, काफ़ी अच्छी फिल्म है, आप भी देख सकते हैं ये। और एक और फिल्म है लाइफ ऑफ पाई, ठीक है। इन दोनों फिल्मों के लिए इन्हें अकेडमी अवार्ड्स इन्होंने जीते थे और ये इसलिए ख़ास है क्योंकि ये इकलौते हिंदी सिनेमा के इकलौते अभिनेता हैं जिन्होंने अकेडमी अवार्ड्स जीते हैं इन दोनों फिल्मों के लिए, ठीक है, इन्हें भी याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, इरफान खान की कौन सी फिल्म को कांस फिल्म फेस्टिवल में सिने चॉइस अवार्ड मिला? तो इनकी एक और काफ़ी अच्छी फिल्म थी लंच बॉक्स, जिसके लिए इन्हें सिने चॉइस अवार्ड मिला कांस फिल्म फेस्टिवल में। फिर हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, इरफान खान को उनके जीवन काल में कितने international Indian film academy awards मिले? तो इनके पूरे जीवन काल में इन्हें तीन international Indian film academy awards मिले हैं। एक और चीज़ इसमें एक और अवार्ड याद रख सकते हैं, 2018 में, ठीक है, काफ़ी रिसेंट का ही है, इन्हें हिंदी मीडियम जो इनकी फिल्म आई थी, अंग्रेज़ी मीडियम से पहले हिंदी मीडियम जो आई थी, उसके लिए बेस्ट एक्टर का फिल्म अवार्ड भी मिल चुका है। तो ये कुछ प्रश्न थे जो कि एक्सपेक्टेड हो सकते हैं आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो आप इन सभी को याद रखिएगा। और इरफान खान की बात करें तो काफ़ी रियलिस्टिक एक्टर थे, ऐसे एक्टर्स बहुत ही कम देखने को मिलते हैं फिल्म इंडस्ट्री में, उनमें से एक थे ये। और सभी को दुख है उनके जाने का, लेकिन क्या कर सकते हैं, जीवन का दस्तूर यही है ना कि जो आया है उसको जाना भी है, कोई पहले चला जाता है कोई बाद में। तो बस यही बस यही हम प्रे कर सकते हैं कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दें। तो इसी नोट पर आज की ये वीडियो ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. जय हिंद।